मोबाइल सेंटर संचालक को झांसा देकर छियासठ हजार रुपए ठगे, रुपए वापस मांगने पर मां बेटे दे रहे झूठे केस में फंसाने की धमकी। shivpuri जिले के वैराड कस्बे में एक मोबाइल सेंटर संचालक के साथ धोखाधड़ी का मामला सामने आया है। पीड़ित को झांसा देकर एक युवक ने फोन पे के माध्यम से छियासठ हजार रुपए ट्रांसफर कर लिए। मोबाइल सेंटर के संचालक ने जब युवक से पैसे वापस मांगे तो युवक और उसकी मां ने उसे झूठे केस में फंसाने की धमकी दे रहे हैं। पीड़ित युवक ने शनिवार को इसकी शिकायत पुलिस अधीक्षक कार्यालय में दर्ज कराते हुए पुलिस से पैसे वापस दिलाने की गुहार लगाई है। जानकारी के अनुसार रघुराजपुरी पुत्र रमेशपुरी गोस्वामी निवासी टोड़ा वैराड ने बताया कि वे वैराड कस्बे के माता रोड पर मोबाइल सेंटर की दुकान चलाता है। दिनांक चार नवंबर दो हज़ार तेईस को दुकान पर धीरज पुत्र राकेश शर्मा निवासी वैराड आया और फोन पे पर चार बार में छियासठ हजार रुपए अपने नंबर पर ट्रांसफर करवा लिए। मैंने धीरज शर्मा से पैसे मांगे तो उसने कुछ देर में देने का बहाना कर दुकान से चला गया। पीड़ित ने बताया कि फिर मैंने धीरज से कई बार पैसे मांगे लेकिन उसने मेरे पैसे वापस नहीं दिए, जिसकी शिकायत उसने वैराड थाने में की, लेकिन सुनवाई नहीं होने से आज एस पी ऑफिस में शिकायत दर्ज कराते हुए पैसे वापस दिलाने की गुहार लगाई है।
रघुराजपुरी गोस्वामी है।
क्या करते हो आप?
मोबाइल सेंटर मतलब मोबाइल रिपेयरिंग का काम करते हैं।
किस नाम से है आपकी दुकान?
रघुराज
कहाँ है, कहाँ पर है आपकी दुकान?
माता रोड बैराड़,
रहते कहाँ हो?
बैराड़ ही रहता हूँ।
पिताजी का नाम क्या है?
रमेशपुरी गोस्वामी।
हाँ, क्या घटना हुई है आपके साथ में?
उन्होंने फ़ोन पे पैसे किए कराए थे दूसरे खाते में और कह रहे थे कि ले पैसे ले लो और पैसे कर दो। तो मैं ठीक है, ये पैसे मेरे लिए गिनने आए। उसके बाद वो पैसे करा के उसके बाद भाग गया वहाँ से।
क्या नाम था उसका?
उसका नाम है धीरज शर्मा, वो वहीं बैराड़ ही रहता है, निवासी वो कुसमानी का है।
कहाँ कहाँ है वो? तो उनसे संपर्क किया था दोबारा फिर?
हाँ, उससे संपर्क भी किया था, उसकी रिकॉर्डिंग भी की है, उसकी माँ की रिकॉर्डिंग भी की है। और उसकी माँ धमकी दे रही थी कि हमारे लड़के का कुछ हो जाएगा तो हम तुम्हारे नाम की एफ I R कराएंगे।
नहीं तो पैसे बारे में क्या क्या बात की हुई थी आपकी?
पैसे की बात हुई थी, मैंने कहा था मेरे ऐसे ऐसे पैसे दे दो, तो वो कह रहा था दे दूंगा दे दूंगा। उसके बाद उसने फ़ोन बंद कर लिया। इसके बाद मैंने अपनी एफ I R थाने में दर्ज करा दी। तो उसके बाद पुलिस वालों ने कोई कार्रवाई नहीं की, इसलिए मैंने यहाँ पर मैं ये चाहता हूँ मेरे पैसे वापस दे दें।
क्या चाहते हो आप? कब की घटना है ये?
ये वो घटना है चार तारीख की, छः तारीख मैंने मैंने एफ I R दर्ज कराई थी,
तो पुलिस की तरफ से कोई कार्रवाई नहीं हुई अभी?
अभी तक कोई कार्रवाई नहीं।
क्या चाहते हो आप और?
मैं ये चाहता हूँ मेरे पैसे वापस दे दे, कोई बात नहीं।